नमस्कार, आप देख रहे हैं VKB डिजिटल और मैं हूं काजल। महाराष्ट्र विधानमंडल का शीत सत्र शुरू होने से पहले ही विपक्ष ने सरकार के खिलाफ अपने सख्त तेवर दिखा दिए हैं। महापुरुषों के खिलाफ दिए गए आपत्तिजनक बयान, कर्नाटक सीमा विवाद और महंगाई एवं बेरोजगारी को लेकर आज महाआघाड़ी ने मुंबई में हल्ला बोल कर दिया। शिंदे फडणवीस सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। विपक्ष के ये तेवर शीतकालीन अधिवेशन के दौरान भी बरकरार रहेंगे। इस बात के संकेत नागपुर महिला कांग्रेस अध्यक्ष नैश नुसरत अली ने VKB डिजिटल से खास बातचीत के दौरान दिए। नुसरत अली ने मात्र 10 दिनों के अधिवेशन की समय सीमा पर भी सवाल या निशान लगाए हैं। शिंदे फडणवीस सरकार पर गंभीर आरोप लगाने के साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को फडणवीस के हाथों की कठपुतली बताया।
सभी को मेरा जय हिंद। नागपुर में एक बार फिर अधिवेशन होने जा रहा है, लेकिन बीजेपी की ये सरकार जो बहुत बड़ी बड़ी लंबी लंबी बातें करती थी, देवेंद्र फडणवीस मतलब नरेंद्र मोदी जी के बिल्कुल नक्शे कदम पे चल रहे हैं। जो मन में आया वो बोल दिया। हम हम जब सत्ता में थे तो हमें कहते थे डेढ़ से दो महीने का अधिवेशन होना चाहिए, और अभी केवल आठ दिन का अधिवेशन है। करोड़ों अरबों रुपया खर्च करके आप आठ दिन का अधिवेशन ले रहे हैं, मतलब आप खुद आपकी बात पर कायम नहीं है। विदर्भ को जैसे बिल्कुल खत्म करने की कोशिश की जा रही है। किसानों की इतने बुरे हाल है, सोयाबीन पे आप बात करने को तैयार नहीं है, फसलें उजड़ चुकी है, बर्बाद हो चुकी है। आपको मेन सब्जेक्ट पे बात करने के लिए समय नहीं है। मतलब जैसे कि बोला जाता है कि आज विदर्भ के जो किसान हैं वो सबसे ज़्यादा परेशान हैं। बीजेपी सरकार और एकनाथ शिंदे जी जो हमारे महाराष्ट्र के सीएम साहब हैं, इन दोनों ने मिलकर यहाँ के काफ़ी सारे प्रोजेक्ट, चाहे एयरबस हो चाहे वेदांता हो, उठा करके दे दिए दूसरे राज्य में। आज महाराष्ट्र में बेरोजगारी का स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। महाराष्ट्र हमेशा से अपने रेवेन्यू जनरेट करने के लिए जानी जाती थी, एक इकोनॉमिकली बहुत बड़ी लीड करती थी, लेकिन इसके पहले आप पूरे बहुमत में आप सत्ता में थे, तब आपने कुछ नहीं किया। रातों रात आपने ये सरकार को गिरा करके आप फिर सत्ता पर आ गए। छल कपट बोले, धोखा बोले, या जिस भी तरीके से बोले, लेकिन आप जो बड़ी बड़ी बातें और वड़ा पाव भी नहीं खाते, देवेंद्र फडणवीस जी, आप जरा सा अपनी बातों पर कायम रहना सीखिए। आप डेढ़ से दो महीने का आप अधिवेशन लेने की बात कर रहे थे और आप 19 से 30 तारीख तक का अधिवेशन रख रहे हो, उसमें भी सैटरडे संडे छुट्टी, तो आप क्या यहाँ पे पिकनिक मनाने के लिए आ रहे हैं क्या? यहाँ के मुद्दों का क्या होगा?
नागपुर के बहुत सारे मुद्दे हैं, महिलाओं के मुद्दे हैं, बेरोजगारी मुद्दा है, किसानों के मुद्दे हैं। विदर्भ को तो आप बिल्कुल मतलब भाजीपाला बना के रख दिए। आपने तो बोला था जब हम सत्ता में आएंगे तो हम छह महीने में हम विदर्भा को हम यहाँ से कहाँ से कहाँ पहुंचा देंगे। कहाँ गई आपकी वो बातें? आप मुझे बताइए। एकनाथ शिंदे जी तो बिल्कुल पपेट बन करके रह गए हैं बीजेपी की, यानी लगता है उनके पास तो कोई पावर ही नहीं है।